ECA admission has started, you have been given marks, all of you know how many marks have been awarded to you. तो अब आप वेट कर रहे हैं कि अब आगे क्या करना है। और बहुत सारे बच्चे कमेंट्स में भी पूछ रहे हैं कि मैम ECA की लिस्ट तो अभी आ गई है, हमें पता चल गया कि हमारे कितने मार्क्स ऐड हुए हैं, लेकिन अब हमें आगे क्या करना है। तो इस video में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। Watch the video till last and we are going to discuss about the sports quota updates also. So सबसे पहले हम बात करते हैं ECA quota की। अब ECA में क्या हुआ कि यूनिवर्सिटी ने आपके मार्क्स आपको बता दिए कि आपको इस कोटा के अंडर कितने आपके मार्क्स इंक्रीज हुए हैं। अब आप उनको टोटल करके आपकी परसेंटेज जो है वो थोड़ी बहुत बढ़ गई है। अब उसके बाद यूनिवर्सिटी ने आपको तीन दिन का टाइम दिया अपनी ग्रीवियंसेस फाइल करने के लिए। And now if you know आपका वो ग्रीवियंसेस का टाइम इंक्रीज कर दिया गया और वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर यानी कि कल तक था। तो अब उसके बाद आपको कन्फ्यूज़न हो रहा है कि अब आगे हमें क्या करना है। तो उसके लिए आपको ये बता देना बहुत ज़रूरी है कि अभी आगे आपको कुछ नहीं करना है। आपने अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए हैं जिसके बेसिस पे आपके सर्टिफिकेट्स वेरीफाई होने के बाद ही आपको मार्क्स मिले हैं कि आपके ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स थे तभी आपको मार्क्स मिले हैं। अब आपकी जो ग्रीवियंसेस हैं जो आपने भेजी हैं यूनिवर्सिटी को, अब यूनिवर्सिटी वाले उन ग्रीवियंसेस पर कुछ दिन काम करेंगे। मीन्स वो देखेंगे कि स्टूडेंट्स को क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं। कि ग्रीवियंसेस का मतलब है कि अगर आपके मार्क्स मीन्स आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ज़्यादा मिलने चाहिए और वो कम हुए हैं, तो वो उनको दोबारा से वेरीफाई करेंगे, आपके सर्टिफिकेट्स को दोबारा से वेरीफाई करेंगे। तो उसमें ऑब्वियसली टाइम लगेगा, तो you will have to keep patience. तो I can understand कि सेशन स्टार्ट हो चुका है बट आप लोगों का एडमिशन अभी तक चल रहा है, बट don't worry, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। सो, अब आपकी ग्रीवियंसेस के के बाद दोबारा से आपके सर्टिफिकेट्स जो हैं वो वेरीफाई होंगे, फिर एक अपडेटेड मेरिट लिस्ट जो है वो आपके पोर्टल पर आएगी। तो उसके लिए आपको अपना जो यूनिवर्सिटी का जो आपका एडमिशन पोर्टल है उसको ध्यान से देखते रहना है कि जब भी वो मेरिट लिस्ट आएगी उसके बेसिस पर आपको अपना एडमिशन करवाना है उसमें। तो अभी आप उसमें टेंशन ना लें, आप अपना फोकस कहीं और करें और अपना एडमिशन की वेट करें, राइट। तो अब हम बात कर लेते हैं स्पोर्ट्स कोटा वाले बच्चे भी वेट कर रहे हैं कि उनका कब स्टार्ट होगा। तो उसके लिए भी अगर आपको पता नहीं है तो यूनिवर्सिटी ने एक नोटिस निकाला हुआ है अपनी वेबसाइट पे कि आपका जो है स्पोर्ट्स कैटेगरी का जो एडमिशन है वो डैशबोर्ड पर एप्लीकेंट्स को आ जाएगा वेंसडे सेकेंड ऑफ दिसंबर को, राइट। उसमें भी आपको मीन्स ग्रीवियंसेस के लिए टाइम मिलेगा थर्ड दिसंबर से लेकर फिफ्थ दिसंबर तक। मीन्स उसमें भी आपका सेम प्रोसीजर होगा कि आपको लाइक अपने मार्क्स देखने हैं और अगर आपको लगता है कि आपके मार्क्स अकॉर्डिंगली नहीं हैं और आप उनको ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे थे तो आपने एक अपना ग्रीवियंसेस का मेल सेंड कर लेना है, बट वो फिफ्थ दिसंबर से पहले पहले करना है, राइट। फिफ्थ दिसंबर के बाद वो नहीं एक्सेप्ट होगा, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और दूसरी बात यह है कि लाइक उसके बाद क्या होगा, फिफ्थ दिसंबर के बाद आप अपनी ग्रीवियंसेस फिल करेंगे तो फिर भी यूनिवर्सिटी वाले उसमें भी टाइम लेंगे। तो आप अपनी जो Sports की जो फाइनल लिस्ट आएगी आपकी, उसको आप कम से कम टेंथ सेप टेंथ ऑफ नवंबर से पहले एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, राइट। तो ये आपका SPORTS QUOTA का कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है। और जो CW वाले बच्चे हैं वो भी वेट कर रहे हैं, वो भी कमेंट्स कर रहे हैं बार बार कि CW की लिस्ट कब आएगी, तो उसके लिए भी हम अभी कुछ नहीं कह सकते। यूनिवर्सिटी का जब सब कुछ रेडी हो जाएगा तो obviously they will release their list. So thank you everybody, share this video with others and like it also and subscribe.